बारिश के मौसम में चाट खाना सबको बहुत ही पसंद होती है, लेकिन जब बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही हो तब कैसे चाट खाने बाहर जाएँ? तो कोई बात नहीं, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्पेशल चाट। ऐसी चाट कि एक चाट में ही आप चार से पाँच तरीके के चाट को बना के इंजॉय कर सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक वॉच करिएगा। तो चलिए इस चाट को बनाना सीख लेते हैं। तो इस चाट को बनाने के लिए सबसे पहले हम तैयार करेंगे एक सीक्रेट मसाला। एक पैन में मैंने डाला है पाँच से छः सूखी लाल मिर्च और इसे हम भून लेंगे। थोड़ा धनिया लेंगे, खड़ा धनिया, साथ ही लेंगे जीरा, दो चम्मच जीरा, दो चम्मच धनिया, एक चम्मच काली मिर्च लेंगे और इन्हें हम थोड़ा भून लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। जब मसाले अच्छे से भुन जाए तो गैस को हम कर देंगे बंद और इसे ऐसे ही मिक्स करके चलाते हुए रहेंगे, नहीं तो मसाले नीचे से जल जाएँगे। एक प्लेट में निकाल लेंगे मसालों को और ठंडा होने देंगे। एक चम्मच इसमें मैंने लिया है आमचूर पाउडर। अगर आमचूर पाउडर ना हो तो चाट मसाला ले ले। यहाँ पे मैंने लिया है ये मटर। तो आप इसे क्या कहते हैं, कहीं कहीं पे इसे रगड़ा कहते हैं, कहीं पे इसे मटर कहते हैं। तो ये सफ़ेद वाले मटर 250 ग्राम मैंने मटर को रात भर के लिए भिगो लिया था। अच्छे से वॉश करके इसे हम एक प्रेशर कुकर में डाल देंगे और इसमें मैंने डाला है दो ग्लास पानी। इस ग्लास से मैंने दो ग्लास पानी डाला है। अब यहाँ पे मैंने लिया है चार कच्चे आलू। आलूओं को मैंने पहले से ही छील लिया है। अब इसे इस तरीके से मोटे टुकड़े में काट लेंगे। तो सारे आलू के टुकड़े हम काट लेंगे। आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग मटर और आलू की मात्रा को एडजस्ट कर लें। तो इसे हम प्रेशर कुकर में ही डाल देंगे। अब इसमें जाएगा एक चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें जाएगा नमक। और यहाँ पे मैंने कुछ भी नहीं डाला है, बस प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा के अब चलिए इसे हम गैस पे चढ़ा देते हैं। तो जब तक कि ये कुक होगा तब तक कि हम कुछ और तैयारियाँ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कप फ्रेश पुदीना की पत्तियाँ, छः से सात लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने और दो सूखी लाल मिर्च ली है। मेरे पास हरी मिर्च नहीं थी तो सूखी लाल मिर्च डाल दिया है मैंने। थोड़ा सा सादा नमक डाल देंगे और इसमें डालेंगे हम ये सेव भुजिया जो आती है ना, इससे चटनी बहुत ही बढ़िया एकदम से थिक बनती है। और खट्टापन के लिए मैंने यहाँ इमली का जूस लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे नींबू का रस या दही कुछ भी डाल सकते हैं। अब ये मटर अच्छे से उबल चुकी है, चलिए चेक कर लेते हैं।
ये देखिए मटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, इसे हम इस तरीके से मसल के देख लेंगे। तो बस ये रेडी हो गया है चाट बनाने के लिए। तो इसे हम थोड़ा सा मैश कर देंगे। ज़्यादा मैश नहीं करना है, थोड़े से आलू के टुकड़े खड़े खड़े दिखते हैं तो अच्छे लगते हैं। एक कढ़ाई में हम डालेंगे लगभग दो चम्मच ऑयल, एक चम्मच जीरा, थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे दो से तीन, और हींग डालेंगे एक चम्मच। और यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरीके से चॉपर में चॉप करके लिया है, उसे डाल देंगे और प्याज को हम भूनेंगे। प्याज को ज़्यादा लाल नहीं करना है, प्याज को तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका जो इसका मॉइस्चर होता है वो सूख जाए। इसके बाद डाल देंगे इसमें कटे हुए टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, साथ ही डालेंगे जो हमने सीक्रेट मसाला तैयार किया था वो थोड़ा सा मसाला बचा लेंगे। एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक। ध्यान रहे हमने मटर में भी हल्दी और नमक डाला था, यहाँ पर बस ज़रा सा डालना है, ज़्यादा नमक और हल्दी नहीं डालना है। इसके बाद इसे कर लेंगे मिक्स और धीमी आंच पे इन्हें हम भून लेंगे। ज़्यादा नहीं, चार से पाँच मिनट तक भूनना है इन्हें, तब तक टमाटर सॉफ्ट हो जाएँगे। इन्हें हम ढक देते हैं। फिर ढक्कन उठा के एक बार फिर से हम इसे बढ़िया से चला लेंगे। मसाले में से बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है फ्रेंड्स, क्या मैं बताऊँ, एकदम से लग रहा है कि अब जल्दी से ये चाट बने और मैं जल्दी से खा लूँ। तो इस तरीके से चाट बनाइएगा ना तो बहुत कमाल की बनेगी। अब इसमें क्या करेंगे, मसाले भुनने के बाद ये फटाफट जो हमने मटर को उबाल के रखा था उसको इसमें डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर देना है। फ्रेंड्स आप चाहें तो इसे छोले के रूप में भी खा सकते हैं, छोले चावल, छोले रोटी, जो भी आप मतलब इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने खटास के लिए डाला है दो चम्मच इमली, इमली का रस। इमली को मैंने पहले से ही भिगो के रख दिया था और उसके बाद उसके अच्छे से उसे मैश कर देंगे और उसका जूस निकाल लेंगे और इसे बढ़िया से चला लेंगे। तो ये देखिए ये ragda chaat बन के रेडी हो गया है। थोड़ा सा इसे हम इस तरीके से चलाएंगे, एक उबाल आ जाए जैसे ही हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो ये चाट रेडी हो गई है। चलिए इसे असेंबल कर लेते हैं। तो मैंने पहले ही बताया कि आप इसे छोले के रूप में भी खा सकते हैं और आप इससे बहुत सारी चाट बना सकते हैं, जैसे कि समोसा चाट हो गया, टिक्की चाट हो गया, टिक्की छोले जो भी आप बोलते हो वो हो गया, पापड़ी चाट हो गया। तो यहाँ पे प्लेट में चाट को निकालेंगे, ऊपर से डालेंगे इसमें हम काला नमक, जीरा पाउडर, चाट मसाला पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च और ये जो सीक्रेट मसाला बनाया था वो भी। उसके बाद डाल देंगे इसमें दही खूब सारा। साथ ही मेरे पास थोड़ी सी इमली की मीठी चटनी थी वो डाल दिया है मैंने, और जो पुदीने की चटनी बनाई थी वो डाला है एक चम्मच। इसमें थोड़ी हरी मिर्च जाएगी, थोड़े प्याज जाएंगे, थोड़ा टमाटर, और मेरे पास ये पापड़ी थी। तो क्रंच के लिए आप कुछ भी डाल दीजिए, पापड़ी डालिए, समोसा डालिए, या इस तरीके से सेव भुजिया जो आती है ना छोटे छोटे पैकेट में पाँच या दस रुपए का मिलता है, आप वो भी डाल सकते हो।
ऊपर से हरा धनिया डाल दिया है मैंने, थोड़े से मसाले और डालेंगे ऊपर से, काला नमक और चाट मसाला। और ये लीजिए, ये चाट बनके हो गई है एकदम से तैयार। खाने में ये बहुत कमाल की लगती है। फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरीके से अगर आप टिक्की बना के भी इसे चाट बना सकते हैं, ये भी बहुत इजी है। नॉर्मल बॉयल आलू को उसमें नमक और हरी मिर्च वगैरह डाल के टिक्की बना लीजिए और ये जो ragda chaat बनाया है इसे इसके ऊपर डाल के इसे सर्व कीजिए। जैसे मर्जी वैसे खाइए, टिक्की के साथ खाइए, समोसे के साथ चाट बनाइए। ये एक चाट से आप बहुत तरीके की चाट बना सकते हैं। तो चलिए, मैं तो चलिए इस चाट को एंजॉय करने, आप भी इस बारिश के मौसम में ज़रूर से बनाइए ये रगड़ा।